एक समय की बात है, जब दो छोटे छोटे लड़के खेलते हुए किसी सम्राट के महल के बाहर पहुँच गए। उनमें से एक बच्चे के मन में आया कि यह कितना विशाल महल है, निश्चित ही जो इसमें रहता होगा वह कितना महान होगा, कितने लोगों का कल्याण करने वाला होगा। वहीं दूसरा लड़का सोचने लगा कि मैं यदि इस विशाल महल का मालिक होता तो सैकड़ों सुंदर लड़कियों का उपभोग करता और जो मेरा कहा नहीं मानती मैं उन्हें हाथी के पैरों तले कुचलवा देता। इस प्रकार बुरा विचार करते हुए वह वहीं अपने मित्र के साथ महल के द्वार पर सो गया। जब रात को राजा वहाँ से अपनी रथगाड़ी से गुजरा तो अंधेरे में उसके शरीर पर रथगाड़ी चढ़ गई और वह वहीं मर गया। जब उसका मित्र इसे देखकर बिलखने लगा तो महाराज ने देखा और कारण पूछा। पूछने पर पता चला कि उसका मित्र मर गया है। तो राजा को इस बात पर अत्यंत दुख हुआ। राजा स्वयं भी संतान विहीन था, इसलिए उस मृतक के मित्र को अपनी संतान के रूप में स्वीकार लिया। वह लड़का आगे चल के राजा बन गया और अपने परोपकारी विचार के कारण हजारों लोगों का कल्याण करने वाला अत्यंत प्रसिद्ध राजा बना। अतः इस जो विचार करता है उसे अच्छा ही मिलता है और जो बुरा विचार करता है उसका परिणाम भी बुरा होता है। वास्तव में यदि आप अच्छे हैं तो सभी का आप अच्छा ही सोचेंगे। अगर आप बुरे हैं तो आपको सभी लोग बुरे ही नज़र आएंगे। इस कारण आप वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हाँ, बेल आइकन भी।